कि तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है सूर कितना बाजुए का दिल में है, एक से करता नहीं क्यूं दूसरा कुछ बात जीद, देखता हूं मैं जिसे वो चुपते ही महफिल में है, ऐ शहीदे मुलक में लग मैं तेरे उपर निसार अच्छा तो ठीक है, तुमने अभी है ना कुछ क्लिप्स देखी, अब मैं इस पर खुल के बात करता हूं थोड़ी NRC और CAA से रिलेटेड, अब देखो यार सबसे पहली चीज, मेरे को कल है ना मैसेज आए, एक तो देखो यार भक्त बनो, अंदभक्त मत बनो, कि आप किसी क खुद की आइडियोलोजी निया, आपके घरवाले कुछ बोल रहे हैं, या और कोई कुछ बोल रहे हैं, तो आप भी एक भीड़ के इस्से की तरह उसको सपोर्ट कर लो चीज को, यह देखो, मैं एक पहले चीज दिखाता हूं तुम लोगों को, कल मैसेज आता मेरे पास ए एक स्टेटस डाला था, फोकस करना है तर ठीक है, हो रहे हैं, देखो, सब देख लो, मैंने एक स्टेटस डाला था, इस भाई का रिपलाय आता है, मैं तुम्हें चैट बताता हूं, पढ़के बताता हूं, अरे भाई, आप किस साइड में हो यार, मैंने लिखा, वो बोलता है, मुझे कि हिंदूओं को बचाओ, तो यार, मुझे एक बात बताए, इसमें हिंदूओं को इस्ट से खतरा गया है, कोई खतरा निये हिंदूओं को तो, और सबसे पहली बात जो मैं बताओंगा, कि भाई, कभी भी, मायनॉरिटी से मैज्री को खतरा हो सकता है, गया, 4- 25 करोड मुस्लिम से 130 करोड हिंदुओं को खतरा कैसे हो सकता है पहली बात और जो बीजेपी बोलती है कि फॉल्स प्रोपोगेंडा यह वह तो भाई जूटी चीजों की जो में बात है मेरे को पॉलिटिक्स में नहीं पड़ना लेकिन जो गलत है जूटी चीज मैं बताओ कैसे जयर एक बात बताओ अभी यह चीज कौन फैल आ रहा है कि हिंदूों को बचाओ हिंदू और से से ना जो लॉबी राश्ट्री संग इनका भाचपा वा लोगा ठीक है उसकी आइडियोलोजी क्या है वह हिंदुत्व हिंदुत्व हिंदू के कोई कह मैं खिलाज को मैं झाल झाल अच्छा तो अभी हम सब लोग राजस्तान उनिवर्सिटी आए हुएं और मेरे पीछे तुम लोग देख लो सब जमा हो रहे हैं यहां से हम लोग जाएंगे अलवर्ट हॉल तो राजस्तान के जो चीफ मिनिस्टर हो खुद भी आ रहे हैं तो व्यवस्ता वगेरा है अच्छ तुम लोगों को और यहां से अभी बस थोड़ी सी देर में प्रोटेस्ट के लिए सब जमाई हो रहे हैं लोग आ रहे हैं दरुदर से और यहां से हम निकलेंगे फिर धाई किलोमीटर की मार्च पास्ट है तो एलवर्ट हॉल जाएंगे हम लोग तो आप देखना तुम भी तैयारी हो चुकी पूरी यहां से निकलने वाले हम लोग यहां से एलबर्ट हॉल जाएंगे तो सब जंडे अगरा लेकर खड़े हो हैं अभी हाल फिलाल तो यही सीन है और यार तुम लोग भी अपने लेविल पर जो जो कर सको करो और यह मेरे वियूज है किसी पर ऐसा नह सकता है करो तो रैली होगी है शुरू लोगों ने चलना शुरू कर दिया और हम लोग फोड़ा पानी वानी तीले उसके बाद निकलते हैं यहां से हम भी तो पीछे सब लोग जमा हो चुके हैं और बस सब जमा हो गए अब यहां से निकलने का ही टाइम आ गया तो निकलेंगे सारी तैयारियां हो चुकी है और हम भी बस निकलेंगे यहां से तो सपोर्ट करो जो जो सपोर्ट में है इस चीज़ के तो यह रहा मेरा बैनर और बस शुरू हो गई है मार्ट पास सब जा रहे हैं तो हम लोगों की प्रोटेस्ट जा रही है और जो लोग भी सब्सक्राइबर देख रहे हैं तो जो जो भी करता है सपोर्ट करना अपने लेविल पर जो भी कर सकता है अभी और लोग आ रहे हैं तो वहां से बात नहीं है पीस्फुल फ्रोटेस्ट है कोई दंगे या वैसा कोई मोटेव किसी का भी नहीं है तो डरने की कोई बात नहीं है जाहां भी जो भी है कुछ हो नीचे कमेंट करते ना और मम्मी मेरे को पीछे सब बुला रही हैं कि फोटो गींचते हैं मैं आता हूं कि यहां पे सी एंबी आ रहे हैं और मैं थोड़ा सा लेट हो गया मम्मी के डांट भा रहा हूं और आगे दा रहा हूं अभी चेर वगेरा पे पैठी है तो देख लो और आम से चांती से प्रोटेस्टोरी है पीस्फुल है एक्दम ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ दंगाबाज कि यहां फिर और बुक्षीन है और लोग अराम से बेटे हुए है और अभी जो चीफ मिनिस्टर है वो ऊपर रहेंगी है और सामने स्टेज पर देखने हों क्या बोलते है यह शान दिमाचर है आज मैं आपको बढाई देता हूं कि यह शान दिमाचर है आज जैटू के लग अब जारे हैं और वापस फाइनली जां गारी कार की टीपी वही जारे है तो चैस रही है वी चल भी है मेरी आवाश है तुम्हें कम है बाद मैं बात करते हैं अच्छा यार कम से कम भी आपे दस बीस हजार लोग आय हुए है जादे हिंगे उससे मिरों काफी लोग अच्छा लगता है इसा टाइम पर पूरा देश उनाइटेड होता है सब एक साथ आते हैं उक साथ बात करते हैं मिलते हैं तो अब कोई धर्बवाली बात नहीं है या फिर ऐसा कुछ भी नहीं है और बड़ा अच्छा लग रहा है मेरे को मैं आप निकलूंगा घर की तरफ अच्छए बहुत अधर अच्छा है सगसेश्फिल है यह रही है और हम लोग अनगे की तरफ उनिवर्सिती में जो पार की किदी वहीं है तो चलते हैं वापस अब फिर मैं बाकी की वीडियो वाहर थोड़ा शान्ती में जाके बनातां कि देख सकते हो तुम लोग भी कि कि पीसफुल तरीके सा लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं और पुलिस में भी एकका मस्ले वस्ता करती है पीछे लोग बैठ रहे हुए हैं अलाओ नहीं कर रहे हैं लेकिन शही है वो शेफ्टी के हसाब से और बाती तो पहले आगए तो आगे जा चुके हैं तो सेफ्टी है ऐसा कुछ नहीं है कि कोई रिस्क है खत्रा है तो अब मैं वापस रियू के कैमपस में आ गया और कुछ खाने जा रहे हैं अब भूब लग लग रहे है सुवेसे कुछ भी निखाया तो जारी मम्मी आ गया अब यहां पर चांती है कि संडे है ठीक है कुछ खाते भीते हैं पर बात करते हैं मम्मी ने टॉफी पकड़ाई है मिल्क डॉट्स और अच्छी है को देखते हैं कोई केंटीन वेंटीन खुला है या नहीं खुला जा किसमत में कुछ नहीं है अपनी कि वापस अब जा रहा हूं मैं गाड़ी की तरफ खापी लिया केंटीन था पीछे था ठीक ठाक साइब अब बस यहार अब घर की तरफ बढ़ते हैं और फिर कुछ बातें बताबंगा वहां पर चलके और यहां एक बात और अभी तक जिसने सब्सक्राइब नहीं क्या हो कर देना मैनत लगती है वाई त्य लोगों के बीच में व्लॉब लोग करने हैं समत सकते हो तो फाइनली आ गए चलते चलते और अब जाएंगे वह खड़ी गाड़ी अब यहां से निकलेंगे हम लोग नम्मी लोग अगरा आगे हैं मैं तो निकल रहा हूं घर टोटे सही रहा और नहीं बार सर्दियों के टाइम में हां गर्मी हो रखी है गाड़ी में धूप है तो यह इससे बढ़िया कोई बात ही नहीं हो सकती हम मिलते हैं आगे जूटी बताओं कैसे यह एक बात बताओ अभी यह चीज कौन फैला रहा है कि हिंदूओं को बचाओ बचाओ थीक है पर इंडिया का समविधान Constitution क्या बोलता है secular country है इसमें हिंदुओं को खत्रा का है मिरको एक यह बात बता दो हिंदूओं को खत्रा है जिसको खत्रा है उसकी तो बात होगी अब मैं तुम्हां बताता हूं लोगों के मन में क्या क्या है कट मुले मुले यह वह कटलू यह सब बातें यह बेकार की है इन प आने वाले टाइम में सब को बताएं बात शिड्डियूल कास्ट सी स्ट मीना इन लोगों को क्या बोला जाता था बंगी चमार यह वह आज खुलके बोलूंगा भाई में ठीक है तो आने वाले टाइम पर क्या इन पर चीज़े नहीं आएंगी चलो मुसलिम सारे चले गए इसमें हिंदून को खत्रा किस बात का है हिंदून एहीं समझंब नहीं बाहरा जाएंगे तो क्या होगा मेरे भाई पहले ना येक्ट पढ़ो उसमें साफ मेंशन कि मुस्लिम्स एक्सक्लूड़ए तो पहली बातों मुस्लिम्स तो आएंगे नहीं ठीक है दूसरी बात जो और लोग आएंगे बाहर से दो तीन चार करोड जितने भी लोग आएंगे ठीक है आप बहुत कम लोग आएंगे पर मिनमम एक नंबर है ना उसका दो करोड लोग तो आएंगे बाहर से अब वो लोग जब आ रहे हैं तो एक बाद बताओ उनको नौकरी कौन देगा यहां अपने वालों को तो मिलने भी प्राइबबबबी शिप तो पड़हो एक प्रइवेट की जो से कमप्नी जाँसे रोजगार बढ़ सकता है वह क्यो इंवेस्ट करेंगी जहां पर खत्रे के चांसे इतने जादा हो रोज लोग सड़कों पे हो तो थोड़ा दिमाग से तो चलो यार अंदभक्त बनने का क्या मतलब है मैंने इस भाई से पूरी बात की मैंने बोला इसको कि भाई तु सपोर्ट क्यों करता है मैं कोई यह नहीं कि मैं ऐसे ही सपोर्ट कर रहा हूं किसी को मैंने पढ़ा देखा उसके बाद में सपोर्ट करने गया ठीक है और जो तुमने ख्लिप्स भी देखी कल वह पूरा पीसफुल है उसमें कुछ नहीं है एक तरीक ही होता है कल जैसे सीएम खुद आये अराम से रैली हुई इस पीसफुल चीज हुई ठीक है यूपी में क्या हुआ सीएम सबको बता है खुद ही दंगे आप करवा होगे तो यहीं होगा फिर ऐसे इंस्ट्रक्शन्स दोगे उल्टे सीदे तो दंगे ही होंगे अब देखो और स्टुडेंट्स का राइट प्रोटेस्ट करना आप उनसे चीन नहीं सकते यह मेरे को फोर्स नहीं कर सकते कि तो यह कोई नहीं होता बोलने आला कि यह पॉलो करो यह मत करो यह कोई भी are कोई भी sauter शाहर खायान कोई आ यह कोई भी बोले की यह तुम फॉलो करने लगज्यों बढ़े हो है सब्सक्राइब करें और कि इसको खुद को यह नहीं बता है क्या बोलना चाहिए दूसरी कंटरी में माइनॉरिटी का ध्यान अच्छे से नहीं रखता ठीक है भाई नहीं रखा जाता होगा अपन हिंदु मुस्लिम कंटरी में बहुत बुरी तरह टॉर्चर करता है मेरा भाई हिंदू एटली सेफ तो है इंडिया में तो सेव ही है उसमें को कुछ मैंने तो बोला ही नहीं कि अनसेफ है हूँ मैं ऐसा कुछ बोली निरा फिर प्लीज सपोर्ट बीजेपी अब मेरा सवाल है क्यों हो सकता है मेरे को नहीं पसंद नहीं करनी मुझे मैं किसी पॉलिसी के खिलाफ हो सकता हूँ डिमोनिटाइजेशन हुआ था मैं बिल्कुल था कि अच्छा डिसीजन है सारे सही बाते हैं पर इस तरीके से डिसीजन नहीं इंप्लिमेंटेशन सही तरीके से होना चीज उस चीज़ का और अब तक मैं चुपता है यार इस पर कई लोगों को डर लगता है सोचल मेडिया पर होते हैं कि यार हमारे लिए लोग निगेटिव बोलेंगे वो बोलेंगे तो वाई मेरको कोई फरक नहीं पड़ता तुम नीचे कितनी गालिया कुछ करो अगर यह सोचा होता ना तो मैं कभी social media पर आता ही नहीं क्योंकि negativity तो हर जगा है अब यह तुम्हारे दिमाग पर तुम उसको कैसे लेते हो ठीक है अगर तुम खुद की अकल से अब छोड़ो वह भी यार मैंने लिखा कि भाई ऐसा कुछ नहीं है मैं इंडियन हूँ मेरे को धर्म के अधार पर मत बा SCST जितने भी जो भी लोग है उनसे मेरा एकवा लेया तो आप एकदम ही भगा दो आपको अगर ऐसा ही करना है तो जिनसे आपको नफरत है आप हटा दो हिटलर की तरह जैसे उसने किया था तो उसका जो अंतुआ तो आपका होगा आज नहीं तो दस साल बाद ठीक है इससे बेटर है आप कंट्री की हालत पर ध्यान दीजिए अब इसने मुझे क्या बोला कि आर एक बात बताओ आतंकवादी हमेशा मुस्लिम क्यों निकलते हैं अब इस पर मैं कोई कमेंट करना नहीं चाहता क्योंकि यह सोच है ना एक आदमी की सोच मैं वापस वही पॉइंट बो रहोगे उस वक्त भी करोगे ना खुद के राइट्स के लिए तो अभी क्यों नहीं अभी भी आवाज नहीं उठाई ना तो कुछ नहीं होगा और कंट्री की जो हलत है वो सबको पता है ठीक है अब यह देखो बट भी आ हिंदू वी हैव टू टेक कियर ओफ हिंदू एंड हिंदू ब्रदर एंड सिस्टर तो मैंने क्या कोई चाकुआ को मार दिया जाके किसी अपने हिंदू भाई या बेहन को कि भाई तुम सपोर्ट नहीं कर रहे हैं वह मैंने तो ऐसा कभी कुछ नहीं बोला नहीं माव ngoj 와 मैं किसी चीश को पढ़ाए मैंने तभी इस भाई की तर्की नहीं है prac आप खुद हो नहीं पता से किसवास को लेका हिंदु बर्बाद हो रहे हिंने रे विवह हिंदू नहीं हो साभूल आता खिए मतलब क्या हותा है कि देख़ो जाके मेरा कजन मामामा मले है यह मतलब सपोर्ट सब्सक्राइब मेरा कजन मामा तुम करो सब quién कर रहे हैं तो मैं अभी यहीं पूरा व्लॉग देखो मैं तुम दिखाता कुए रहली वहली और कैसे में गया क्या हुआ तो तुम्हें मज़े आएंगे अब देखो आगे का व्लोब